वेल आपको तो पता है कि मार्केट के अंदर लोन एप्लीकेशन के फ्रॉड बहुत ज्यादा बढ़ गए थे। तो भाई यहाँ पे ये अच्छी बात है कि flipkart ने axis bank के साथ टाई अप करके अपने flipkart प्लेटफॉर्म के ऊपर पर्सनल लोन की सुविधा उपलब्ध करवा दी है। अभी हमें देखना यह है कि क्या कभी हमें इमरजेंसी के अंदर अगर flipkart से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई करना पड़ता है तो वहां पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, कौन कौन से हमें डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे, कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, कौन कौन से एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे और ये वाला लोन हमें मैक्सिमम कितने समय के लिए मिल सकता है। मैं आपको लाइव अप्लाई करके दिखाने वाला हूं ताकि सारी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी।
तो दोस्तों flipkart से पर्सनल लोन अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले अकाउंट वाले सेक्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, आपको पर्सनल लोन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो flipkart के जितने भी यूजर हैं उन सबको मैक्सिमम पाँच लाख तक का लोन अप्लाई करने का ऑफर दिया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जितना भी प्रोसेस है ये सारा पेपरलेस होने वाला है। तीस सेकंड के अंदर आपका जो लोन है वो अप्रूव किया जाएगा और अफोर्डेबल ईएमआई के अंदर आप इसको रीपेमेंट भी कर सकते हो।
और यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है कि आपको flipkart की तरफ से कोई भी स्पैम कॉल नहीं आने वाले। अच्छा, आपको पता है कि स्पैम कॉल आपके पास आते क्यों हैं? मैं आपको फटाफट बताता हूँ। यहाँ पे मान के चलते हैं कि आपका पर्सनल डाटा हो गया और प्ले स्टोर के ऊपर ऐसे बहुत से लोन एप्लीकेशन होते हैं जिनको कि हम एग्रीगेटिंग प्लेटफॉर्म बोलते हैं। यहाँ पे हम एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि एक दो तीन चार हमारे लोन एप्लीकेशन हो गए और इसी तरह flipkart को भी हम एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन मान सकते हैं। तो आप लोग क्या करते हो कि आपको अपना पर्सनल डेटा बैंक के पास ना ले जाके आप ले जाते हो एग्रीगेटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर जो कि थर्ड पार्टी है। और ये एप्लीकेशन क्या करती हैं, मान के चलते कि आपने अपना डेटा पहले एप्लीकेशन के अंदर दिया तो ये डेटा आपका लेती हैं और बैंक को ले जाके दे देती हैं। अब इनका जिन जिन बैंक के साथ टाई अप है उन सबको आपका डेटा दे देती हैं और इनमें से किसी एक में आपका जो लोन है वो अप्रूव कर दिया जाता है। अब दूसरे केस में मान के चलते हैं कि आपका सिविल लो है और आप गए दूसरी एप्लीकेशन के पास, इस एप्लीकेशन ने भी आपका डेटा लिया और भेज दिया बैंकों के पास। अब बैंक में आपका भाई सिविल लो था तो वहां पे आपका लोन अप्रूव ही नहीं हुआ, जिसकी वजह से इसको कुछ कमीशन मिला नहीं। तो ये क्या करेगा, तीसरे और चौथे नंबर की एप्लीकेशन को आपका डेटा जो है बेच देगा और ये तीसरे चौथे नंबर की एप्लीकेशन जो होगी वो आपका डेटा लेगी और ये दे देगी अदर बैंक को या फिर कोई और प्लेटफॉर्म को जो कि लोन प्रोवाइड करवाती हो। तो भाई वहीं से तीसरे और चौथे नंबर से आपको आने लगते हैं स्पैम कॉल। अब flipkart यहाँ पे क्या करता है, flipkart आपका डेटा लेगा और इसका डायरेक्ट टाई अप है axis bank के साथ, तो भाई ये किसी को भी आपका डेटा शेयर करता नहीं है। अभी हम वापस अपने लोन अप्लाई के प्रोसेस पे आते हैं। यहाँ पे बेसिक डिटेल, वर्क डिटेल के बेसिस पे आपको लोन ऑफर प्रोवाइड किया जाता है। उसके लिए सिंपली आपको अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और मेल फीमेल जो भी हो वह बता देना। उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपना वर्किंग एक्सपीरियंस बताना पड़ेगा, आप सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। यहाँ पे एग्जांपल के लिए अगर मैं सैलरीड पर्सन चूज करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे मेरी कंपनी का नाम डालना है और मैं हर महीने कितना कमा लेता हूँ वो बताना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को चौंसठ हजार रुपए का लोन प्रोवाइड किया जा रहा है। ये मैक्सिमम लिमिट सिक्सटी फोर थाउजेंड है, वरना मिनिमम लिमिट आपको पचास हजार का भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और यहाँ पे आपको एक और चीज का ध्यान रखना है कि बेशक से आप छह महीने की ईएमआई करवाओ या फिर छत्तीस महीने की ईएमआई करवाओ, वहां पे आपको ट्वेंटी पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट ही लिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो मैंने अगर मैक्सिमम यानी कि चौंसठ हजार का चूज किया है तो मेरे को छत्तीस महीने तक की ईएमआई का ऑफर दिया जा रहा है। अगर आप इसी को कम कर देते हो तो आपके पास बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने का भी ईएमआई का ऑप्शन आ जाएंगे। अगर मैं आपको इसके चार्जेस के बारे में बताऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर मैं सिर्फ पचास हजार का लोन अप्लाई कर रहा हूं तो वहां पे मेरे को जो टोटल इंटरेस्ट देना पड़ रहा है वो सत्रह हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये है। और इसके अलावा जो अपफ्रंट चार्जेस होते हैं उसके लिए मेरे को बारह सौ रुपये का चार्ज देना है। प्रोसेसिंग फीस प्लस जीएसटी मिला के ये हमारा ग्यारह सौ अस्सी रुपये बनता है। और जो मेन प्रोसेसिंग फ़ीस है वो आपकी हज़ार रुपये की है, उसके साथ जीएसटी एक सौ अस्सी रुपये की है, स्टैम्प ड्यूटी बीस रुपये चार्ज देना पड़ेगा। और मेरे अकाउंट के अंदर नेट अड़तालीस हज़ार आठ सौ रुपये क्रेडिट किए जाएंगे। आप ध्यान रखना, पचास हज़ार अप्लाई कर रहा हूँ, अड़तालीस हज़ार आठ सौ रुपये क्रेडिट किए जा रहे हैं। और मेरे को कितना मतलब कितना अमाउंट रीपेमेंट करना है अभी मैं आपको बता दूंगा। सिंपली आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके कंफर्म एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको वो वाला बैंक अकाउंट इसमें ऐड करना है जिस बैंक में आप पैसा लेना चाहते हो। ऑथेंटिकेशन यूजिंग में आप अपना नेट बैंकिंग भी लॉगिन कर सकते हो या फिर आप अपना डेबिट कार्ड भी दे सकते हो। इन्हीं दो मेथड के थ्रू आपकी जो ईएमआई है हर महीने अपने आप कटती रहेगी। और दोस्तों आप इस प्लेटफॉर्म से पचास हजार से लेके पांच लाख रुपए तक का लोन अप्लाई कर सकते हो। और ये आपकी रिक्वायरमेंट और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देखा जाएगा, आपकी इनकम देखी जाएगी और आपकी टोटल रीपेमेंट कैपेसिटी कितनी है वो देखी जाएगी। इसके बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा कि आपको कितना लोन प्रोवाइड करना चाहिए। सो गाइस सारी डिटेल फिल करने के बाद आप जैसे ही कंटिन्यू करते हो पैसा आपके अकाउंट के अंदर इंस्टेंट ट्रांसफर कर दिया जाता है। सो गाइस अभी हमें यहाँ तक तो ये पता चल गया कि फ्लिपकार्ट आपको एक भी पैसा लोन नहीं देने वाला, आपको लोन देगा एक्सिस बैंक। फ्लिपकार्ट बस आपकी डिटेल उठा के और एक्सिस बैंक को दे देता है और उसी के बेसिस पे आपको बता दिया जाता है कि आप लोन के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। अब मेरी बात एक ध्यान से सुनना कि जो फ्लिपकार्ट है वो भी एक्सिस बैंक की जो लोन की टर्म एंड कंडीशन है उसको फॉलो करेगा, तो क्यों ना हम फ्लिपकार्ट को बीच में से हटा के डायरेक्ट एक्सिस बैंक से लोन अप्लाई करें। हमें पता चल जाएगा कि फ्लिपकार्ट बीच में कुछ पैसा ले रहा है या फिर नहीं ले रहा। मैं अभी आपको दोनों का कंपेरिजन साथ साथ दिखा देता हूं जिससे कि सारी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हम एक्सिस बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और मैं पहले बता दूं आप ऑनलाइन ही एक्सिस बैंक से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे आप मैक्सिमम अमाउंट दे सकते हो चालीस लाख रुपए तक का है और वहाँ पे आपको पाँच लाख का मिल रहा था। इसमें आपको मैक्सिमम टेन्योर साठ महीने का मिल जाता है और स्टार्टिंग जो इंटरेस्ट रेट है वो ten point forty nine percent से ही स्टार्ट हो जाता है। आपको जो प्रोसेसिंग फीस है पूरे लोन अमाउंट का सिर्फ टू परसेंट देना है और ये अप टू टू परसेंट है, ध्यान रखना, इससे कम में भी काम हो सकता है आपका। और डॉक्यूमेंट के लिए आपको तीन महीने का अपना बैंक स्टेटमेंट देना है और दो महीने की लेटेस्ट सैलरी स्लिप केवाईसी के लिए। और एक बार मैं आपको ईएमआई कैलकुलेटर में ले जाके एक बार मैं आपको कंपैरिजन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा लोन अमाउंट सेम है और मैं आपको पहले बता देता हूँ अगर आपका सिविल ठीक ठाक है तो आपको ग्यारह से तेरह परसेंट के बीच में जो लोन है वो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। हमने यहाँ पे टेन्योर भी सेम थर्टी सिक्स मंथ का चूज़ कर लिया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारी ईएमआई बन रही है हर महीने की वो सोलह सौ इकसठ रुपये की है। आप एक बार फ्लिपकार्ट वाले में भी जाके देख लेना कि आपकी कितने की ईएमआई बन रही थी। और अब मैं आपको थोड़े बहुत चार्जेस भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट पचास हज़ार का है, इस पर हमारा इंटरेस्ट अमाउंट नौ हज़ार सात सौ छियासी रुपये है और हमें टोटल रीपेमेंट करना है fifty nine thousand seven hundred eighty six rupees. And guys fifty thousand के लोन को अप्लाई करने के बाद आपके अकाउंट के अंदर forty eight thousand eight hundred thirty nine rupees credit किए जाएंगे।
और ये क्रेडिट आप मान सकते हो कि ये जो दोनों चार्जेस हैं, इन दोनों चार्जेस को डिडक्ट करने के बाद ये पैसा आपके अकाउंट के अंदर क्रेडिट किया जाएगा। अब आप समझ सकते हो कि फ्लिपकार्ट में आपको कितना चार्ज देना पड़ रहा था और यहाँ पे आपको कितना एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ रहा है। मैं आपको एक बार कंपैरिजन भी दिखा देता हूँ कि आपको टोटल रीपेमेंट अमाउंट फ्लिपकार्ट में कितना करना है और एक्सिस बैंक में कित-, कितना करना है। आप देख सकते हो कितना बड़ा डिफरेंस है दोनों ही प्लेटफॉर्म पे। तो भाई मैं तो यही सजेशन दूंगा, आप फ्लिपकार्ट से ना लेके डायरेक्ट एक्सिस बैंक से भी ले सकते हो। मैं आपको इसका डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, वहां से भी आप चाहो तो चेकआउट कर लेना।
लेकिन भाई मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि आपको यूट्यूब के ऊपर भी या फिर और अदर प्लेटफॉर्म के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ऐड दिखाई जाती है कि जब कभी भी आपको कोई सामान खरीदना हो, कहीं पे घूमने जाना हो, या फिर अगर आपको कभी-कभी पैसों की कमी पड़ जाती है तो आप इंस्टेंट पर्सनल लोन ले लिया करो। भाई ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आप पर्सनल लोन हमेशा इमरजेंसी की सिचुएशन में ही लिया करो, क्योंकि मैंने आपको दिखा दिया कि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा लिए जाते हैं। और सिर्फ हाई इंटरेस्ट रेट ही नहीं, अगर आप एक भी ईएमआई मिस कर देते हो तो वहां पे आपको बहुत ज़्यादा पेनल्टी देनी पड़ती है। तो भाई लोन लेते वक्त हमेशा ये याद रखना कि मेरे को ये लोन तभी लेना है जब मैं किसी इमरजेंसी में फंसा हूं। तो जितना था आज की इस वीडियो के अंदर, वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो। हम मिलते हैं अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर।